अगर आप gangubai देख के बहुत ज़्यादा इंप्रेस हो गए हो व्हाइट और रेड कलर के साथ कुछ ट्राई करने का मन है या फिर उस लुक को क्रिएट करने का मन है बट वो थोड़ा सा साड़ी वाड़ी कौन पहने इफ़ यू आर unmarried तो व्हाइट और रेड कॉम्बिनेशन में ना आप ऐसे कुछ ट्राई कर सकते हैं। मैंने भी ये लुक ट्राई किया है। तो बिगिन करते हैं वीडियो। उससे पहले hello everyone, I am roshni jain, welcome back to my channel. अगर आपको मेरे लुक अच्छा लगा हो तो please do subscribe to this channel और बिगिन करते हैं ये मेकअप लुक।
मैंने यहाँ पे ना अच्छे से अपना फेस वॉश कर लिया है और अच्छे से मॉइस्चराइज भी कर लिया है। तो अब मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे नायका का प्रेप मी अप प्राइमर। बहुत अच्छा प्राइमर है, मस्ट ट्राई, जेल बेस्ड है। अब मेरे फेस पे ना आपको बहुत ज़्यादा है ना जैसे डार्कनेस दिख रही होगी क्योंकि समर्स आ गए, टैन हो रहा है, पिगमेंटेशन है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ऑरेंज कलर करेक्टर जो कि है एले गर्ल का। वो आपको थोड़ा सा उस उस जगह जगह लगाना है जहाँ आपको लगता है कि करेक्शन की ज़रूरत है। उसके बाद अच्छे से उसको ब्लेंड कर लीजिए। अब ऑरेंज कलर कंसीलर को लाइटन अप करने के लिए आपको कंसीलर लगाना है। मैंने यहाँ पे यूज़ किया है स्विस ब्यूटी का कंसीलर जो कि इस ऑरेंज कलर करेक्टर को दबा देगा और हमें एक फ्लॉलेस बेस देगा। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी लैक्मे का फाउंडेशन जो कि मेरे फेस को फुल कवरेज देगा, बड़े अच्छे से मेरे स्किन में ब्लेंड हो जाएगा। आपको अपना फाउंडेशन बहुत अच्छे से टाइम लेके पूरा इस फेस को कवर करते हुए ब्लेंड करना है अपने स्पॉन्ज से। अब मैं है ना, देखिए आप फेस देखेंगे ना तो मेरा बिल्कुल एकदम करेक्ट लग रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही है, कोई ऐसे पिगमेंटेशन नहीं दिख रही है, डार्कनेस नहीं दिख रही है। अब मैं अपने टी पॉइंट्स को हाईलाइट करने के लिए मेबलिन का इरेजर कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। इससे मेरे अंडर आई जो भी मेरे फेस के हाई पॉइंट्स हैं वो एकदम हाईलाइट हो जाएँगे। इसको अच्छे से आपको उसी जगह ब्लेंड करना है, इसे पूरे फेस पे नहीं फैलाना है। बड़े स्लोली अपने पूरे फेस को कवर करना है, अपनी जॉ लाइन को शार्प करना है, नोज़ को कंसील करना है। अब मैं लूज़ पाउडर लूँगी। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप मेरे रिकमेंडेशन पे लूज़ पाउडर ही यूज़ करें अपने कंसीलर को सेट करने के लिए, बड़ा बेस्ट रहता है एंड बहुत अच्छा सा थोड़ा है ना हाईलाइटिंग सा दे देता है फेस पे ना, बड़ा के ब्यूटी का मस्त वाला। अब है ना मैं यहाँ पे ना हुडा ब्यूटी का पैलेट यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी पैलेट यूज़ कर सकते हैं। उसके से ना डार्क कलर ले लीजिए थोड़ा ब्राउन टोन में ना। अब बस अपने ना मतलब आईलेट्स पे लगा लीजिए, मतलब अपनी क्रीज को ना थोड़ा सा बिल्ड कर लीजिए। एक ही कलर के साथ आपको प्ले करना है। मैं सेम अपनी दूसरी आँख के साथ कर रही हूँ, देख लीजिए सिंपली फटाफट सा हो गया बिल्ड। अब मैं ले रही हूँ एक ब्लैक कलर का आई शेडो। अब मैंने यहाँ पे ये यूज़ किया है ये मेबलिन का आई शेडो पैलेट। अब आप ब्लैक कलर के आई शेडो से ना आपको जितना डार्क साइड देना है ना, मतलब जितना ब्रॉड देना है अपने आई शेडो का, आप उतना दे सकते हैं। इसको अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए एंड देन वापस से ब्राउन टोन लेके फिर से उसको है ना इसका मिक्स कर लीजिए ताकि कोई ऐसे लाइन नहीं दिखे, हार्श लाइंस ना दिखे। एंड देखिए कितने ईजीली ये हो गया। अब मैंने अपना है ना लूज़ पाउडर हटा लिया है ताकि वो बहुत ज़्यादा भी सेट ना हो जाए। अब हम अंडर आई करेंगे। देखिए कोई भी आई शेडो आप लगाएं, अगर अंडर आई नहीं लगाएंगे तो आपकी आईज़ इनकम्प्लीट लगेगी। आपको डार्क ब्राउन कलर लेकर ही अपने अंडर आई लगाना है। देन काजल, मस्कारा।
अगर लाइनर की नीड आपको लगती है तो आप लगा लीजिए, मुझे इतनी लाइनर की नीड नहीं लगी बिकॉज़ मैंने ऑलरेडी ब्लैक आई शेडो लगा रखा है। मैं अपने आईब्राउज बनाना भूल गई थी तो मैंने वो कर ली। अब मैं अपने फेस को कॉन्टोर कर रही हूँ, नोज़ को कॉन्टोर कर रही हूँ। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी ब्लश जो कि है मेबलिन का। आप पिंक टोन में ब्लश यूज़ करें, बड़ा अच्छा लगेगा, बड़ा फेस बड़ा फ्रेश फ्रेश लगेगा। अब हम यूज़ करने वाले हैं हाइलाइटर। अपने फेस को अच्छे से हाईलाइट कर लीजिए। मैंने यहाँ पे यूज़ की है माई ग्लैम की लिपस्टिक, जो कि मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आपको सभी प्रोडक्ट से लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। And this is my final look. I hope आपको मेरा लुक अच्छा लगा हो, और अच्छा लगा हो तो please do subscribe to this channel and show some love.